नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Aadhar card से जुड़ी हुई एक बहुत ही अच्छी जानकारी देने वाला हूं जो आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आजकल आपने सुना ही होगा कि Aadhar card को हम हर जगह लिंक कर रहे हैं, चाहे वो Bank अकाउंट हो, चाहे अपने Sim card से हो, चाहे PAN कार्ड से हो, मतलब जहाँ भी आप देखो तो Aadhar card को लिंक करने की ही बात कही जाती है। और कई बार हमें खुद भी ध्यान नहीं रहता कि हमारा Aadhar card कहाँ कहाँ पर लिंक हो गया या हमने कहाँ कहाँ लिंक किया है। तो इसीलिए मैं आपको इस वीडियो में यही बताऊँगा कि अगर आपको ये याद नहीं है कि आपका Aadhar card कहाँ कहाँ पर लिंक है, तो इस तरह से आप ये Check कर सकते हैं कि आपने अपने Aadhar card को कहाँ कहाँ पर लिंक किया है और आप जान सकेंगे बहुत ही आसानी से। तो प्लीज़ इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। तो सबसे पहले अपने गूगल ब्राउज़र को आप ओपन कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, आप प्लीज़ ध्यान से देखिए क्योंकि स्टेप बाय स्टेप मैं आपको ये बताऊंगा। बहुत ही सिंपल तरीके से आप ये पता कर लेंगे कि आपका Aadhar card कहाँ कहाँ पर आपने इस्तेमाल किया है या लिंक किया हुआ है। ठीक है दोस्तों, और गूगल ब्राउज़र को आप ओपन कर लेंगे तो आपको यहाँ पर अब लिखना है U I D A I, U I D A I यहाँ पर आपको लिखना है। ठीक है, और ये लिख के आप सर्च कर दीजिए और पहले नंबर पे देखिए आपको ये इनकी ऑफिशियल साइट एक खुलेगी U I D A I dot G O V dot in. तो आपको पहले नंबर वाला जो ये लिंक आ रहा है, इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो ऑफिशियल जो इनकी साइट का पेज है, देखिए इस तरह से वो पेज खुल जाएगा। अब हमें यहीं पर काम करना है और वो कैसे वो मैं आपको बताता हूँ। और सबसे ज़रूरी बात कि आपका मोबाइल नंबर Aadhar card के अंदर रजिस्टर्ड होना बहुत ज़रूरी है और वो आप बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। वो मैंने आपको पहले भी एक वीडियो में बताया है, आप उसमें देख सकते हैं। अब देखिए ये पेज यहाँ पर लोड हो गया है। अब यहाँ पर हमें क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए इसको मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखाना चाहता हूँ। देखिए तो आपको यहाँ पर एक ऊपर एक ऑप्शन दिख रहा है, ये Aadhar services. ठीक है दोस्तों, देखिए Aadhar services ये ऑप्शन है और इसमें ही आप जब नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ एक ऑप्शन दिखेगा आधार ऑथेंटिकेशन हिस्ट्री। ये देखिए आधार ऑथेंटिकेशन हिस्ट्री, इसका मतलब ये होता है कि आधार को हमने कहाँ कहाँ हमने लागू या जारी कर रखा है या लिंक किया हुआ है। ठीक है, ये Aadhar services के अंदर देखिए आपको मैं थोड़ा जूम आउट भी करके दिखा रहा हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो। ये Aadhar services के अंदर आधार ऑथेंटिकेशन हिस्ट्री का जो ये ऑप्शन है, हमें इसके ऊपर ही क्लिक करना है। ठीक है, अब देखिए मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। अब जैसे ही मैंने इसके ऊपर एक क्लिक किया है, अब ये हमसे हमारा Aadhar number पूछेगा और हमारी एक डिटेल मांगी जाएगी। देखिए ये इस तरह का एक पेज खुलेगा। अब इसमें हमसे क्या पूछा गया है, सिर्फ हमारा Aadhar number. देखिए तो यहाँ पर अब हमें हमारा Aadhar number डालना होगा। तो दोस्तों सिक्योरिटी रीज़न की वजह से मैं यहाँ पर अपना Aadhar number नहीं डाल रहा हूँ, क्योंकि मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने Aadhar number अपना यूज़ किया था और मेरा Aadhar number जो है वो ब्लॉक हो गया था, क्योंकि कुछ हो सकता है कोई मिसयूज़ कर रहा हो या कोशिश कर रहा था। तो देखिए यहाँ पर पहले बॉक्स में आपको अपना Aadhar number यहाँ पर डाल लेना है, बारह डिजिट का जो भी आप Aadhar number है बिल्कुल ठीक ठीक आप डाल लीजिएगा। ठीक है, और दूसरे बॉक्स में आपको देखिए सामने जो आपके सिक्योरिटी कोड है ये बिल्कुल सेम एज it is जो भी सिक्योरिटी कोड आपको दिया गया होगा वो आपको इस सेकंड नंबर के बॉक्स में यहाँ पर लिखना है।
जब आप यहाँ पर ये लिख लेंगे तो उसके बाद ये आपको ग्रीन, ये हरे रंग का जो बॉक्स नज़र आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे जनरेट ओटीपी, तो यहाँ से एक ओटीपी जनरेट होगा, एक ओटीपी आएगा आपके फ़ोन नंबर पर, जो भी नंबर आपने अपने Aadhar number के साथ रजिस्टर किया हुआ है। तो वो ओटीपी जब आएगा तो वो ओटीपी आपसे डालने के लिए कहा जाएगा। यहाँ पर यहाँ पर एक जैसे आप डालेंगे तो यहाँ एक कॉलम आ जाएगा ओटीपी डालने के लिए, तो यहाँ पर आपको वो ओटीपी डालना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, अभी यहाँ पर नहीं आ रहा है क्योंकि मैंने अपना Aadhar number नहीं डाला है। तो जैसे आप वहाँ ओटीपी डाल देंगे तो आपके Aadhar number की पूरी हिस्ट्री, पूरी डिटेल कि आपने अपना Aadhar number कहाँ कहाँ यूज़ किया है, कहाँ कहाँ लिंक किया है, क्या क्या उसमें आपने काम किए हैं, सारी पूरी हिस्ट्री आपकी Aadhar card की आ जाएगी। जब से आपने Aadhar card अपना लिया है सारी हिस्ट्री आपको बता दी जाएगी। तो दोस्तों ये थी एक Video कि आप किस तरह से अपने Aadhar card की हिस्ट्री पूरी पता कर सकते हैं। तो अगर ये Video, अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों अपने परिवार के साथ भी इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। या आपके स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए दोस्तों, ताकि आपको हमारी नई नई Video लगातार मिलती रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।